साथियों नमस्कार, मैं हूं नीरज पटेल और आप देख रहे हैं national janmat. यथा राजा तथा प्रजा। जब राजा ही नफरतवादी हो तो उसकी प्रजा नफरत फैलाने में कहां पीछे रहने वाली। मुजफ्फरनगर के डीएम और एसपी के नफरतवादी आदेश के बाद पेशे खिदमत है सिद्धार्थनगर जिले के थाना कठेला में पड़ने वाले एक मंदिर के पुजारी का नफरतवादी ड्रामा। दलाल मीडिया को अपने पसंद का मुद्दा मिल ही गया था, लेकिन पुलिस ने सारी पोल पट्टी खोल दी। दरअसल सिद्धार्थनगर जिले के थाना कठेला के तौलेहबा नामक स्थान पर गणेश यानी कि गणपति का एक मंदिर है। वहां के पुजारी ने पुलिस में कंप्लेंट लिखाई कि दो मुस्लिम युवक मन्नान और सोनू ने मुझे धमकी दी थी कि यहां पर अगर किसी भी तरह का पूजा क्रियाकर्म करोगे तो हम तुम्हें यहां से भगा देंगे या जान से मार देंगे। पुजारी ने अपनी एफआईआर में बताया कि जब मैं यहां से नहीं हटा तो इन दोनों युवकों ने मंदिर में घुसकर गणेश की प्रतिमा को बुरी तरीके से तोड़ डाला और इसके सबूत के तौर पर गणेश की एक टूटी हुई प्रतिमा उसने पुलिस को दिखाई। सरकार के एजेंडे को देखते हुए पुलिस ने आनन फानन में एफआईआर भी दर्ज कर ली, लेकिन इस मामले की जांच कर रहे डिप्टी एसपी दरवेश कुमार को मैं धन्यवाद देना चाहूंगा कि इस मामले को उन्होंने नफरतवादियों के एजेंडे से खींच निकाला। दरअसल पुलिस की विवेचना में यह बात सामने आई कि जिस समय की घटना ये पुजारी कृचराम बता रहा है, उस समय मंदिर के आसपास वो खुद या कुछ बच्चे खेल रहे थे। जब पुलिस ने बच्चों से पूछताछ की तो उन्होंने कहा कि उन्होंने मंदिर के पुजारी को एक प्रतिमा को तोड़ते हुए देखा है। जब पुजारी से गंभीरता से, कठोरता से पूछताछ की गई तो उसने मान लिया कि ये मूर्ति उसने खुद तोड़ी थी, क्योंकि मन्नान और सोनू के घर वालों से उसका कुछ विवाद चल रहा था। इन दोनों को फंसाने और निपटाने के लिए उसने मूर्ति तोड़ने का ड्रामा रचा। दरअसल पुजारी को पता था कि सरकार को देखते हुए इस समय एक धर्म विशेष के खिलाफ कंप्लेंट करने पर त्वरित कार्रवाई होती है, लेकिन यहां पर पुलिस ने तत्परता दिखाई और पुजारी का सारा ड्रामा धरा का धरा रह गया। अब पुजारी के खिलाफ ही गंभीर धाराओं में मुकदमा दर्ज कर लिया है। अब इस पूरे घटनाक्रम पर नेशनल जनमत का एक सवाल, जैसे महाराष्ट्र के मुंबई से एक खबर आई थी कि गणपति मंदिर के अंदर ही एक महिला के साथ पुजारी समेत दो लोग रेप करते हैं, उसको मार डालते हैं। तो नेशनल जनमत ने सवाल पूछा था कि मंदिर में रखी हुई गणपति की प्रतिमा जिसको आप भगवान मानते हैं, उसने कुछ क्यों नहीं किया उस महिला को बचाने के लिए? और जो लोग ज्ञान बताते हैं कि ईश्वर की मर्जी के बिना पत्ता नहीं हिलता, तो उनके मंदिर में ही रेप और हत्या हो रही है, इसका मतलब कहीं ना कहीं ईश्वर की मर्जी शामिल रही होगी। उसी तरीके से इस घटनाक्रम में जिसको आप ईश्वर मानते हैं, आप जिसके भरोसे रहते हैं, उसकी मूर्ति टूटने पर न्याय पाने के लिए वो खुद भारतीय न्याय संहिता, जिसको पहले आईपीसी कहा जाता था, उसकी धाराओं के भरोसे, कानून के भरोसे, थाने के भरोसे था। उस पुजारी को इतना पता है कि गणपति की मूर्ति अगर टूटी है, थाने जाकर के ही कंप्लेंट लिखानी है। उस पुजारी को पता था कि धर्मशास्त्र के हिसाब से, पुराणों के हिसाब से, वेदों के हिसाब से कोई सजा का प्रावधान नहीं है। चलिए ये घटना छोड़ दीजिए, किसी भी मंदिर में अगर कोई घटनाक्रम होता है, मान लीजिए ईश्वर की मूर्ति ही चोरी हो गई, तो पुजारी किसी दूसरे मंदिर में अर्जी लगाने नहीं जाता, सबसे पहले थाने पहुंचता है, एफआईआर दर्ज करवाता है, लेकिन आपको बताता है कि इस ईश्वर के भरोसे रहो जिसकी मूर्ति कोई चोर चुरा करके चला गया है। इसलिए नेशनल जनमत कहता है, जो दुनिया राम के भरोसे रहती है वो राम खुद न्याय पाने के लिए सुप्रीम कोर्ट और कानून के भरोसे हुआ करते थे। इतनी सी बात अगर अंधभक्तों को समझ में आ जाए तो धर्म के नाम पर ईश्वर और भक्त के बीच के बिचौलिए जो लूट कर रहे हैं वो काफी हद तक कम हो जाएगी। देखते रहिए नेशनल जनमत, जागरूक और सजग बने रहिए। जय विज्ञान, जय संविधान, जय लोकतंत्र। धन्यवाद।